गाँव में आपको पता है भाई गोबर बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब तो क्या है ना कि जैसे आईफोन प्रो मैक्स वगैरह न वन प्लस के फ़ोन आ गए तो बेटा सीधा चैट करता है, hi hello how are you. गाँव में ऐसा नहीं होता था पहले भी। देखो प्यार मोहब्बत आज से नहीं होते हैं, जब मनुष्य जन्म की उत्पत्ति हुई है, मनुष्य नाम की एक चीज की उत्पत्ति हुई, उस समय से भी प्यार मोहब्बत हो रहे, तभी तो ये वंश वृद्धि आगे आगे बढ़ रही और तुम जैसे नमूने पैदा हुई हुए। हम देखो पहले गाँवों में सबसे अच्छा बहाना था, जैसे अभी सिनेमा हॉल हैं, ऐसे हैं, बाग बगीचे, थिएटर, मूवी, उस समय सबसे अच्छा पशु, और पशु चराने जाता था तब वो मामला सेट कर लेता था। हम कोई भी आदमी, कोई भी लुगाई है, मिलना चाहता था तो मिलने का बहाना क्या था? गोबर, ठीक है ना। हम वो गांव से बाहर आती थी, अब गोबर अरे अरे समझ लियो या टॉपिक में काम आएगा। तो वो क्या करते हैं कि भाई, नमस्कार प्यारे साथियों, Online Sarthi यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। मैं आपका मित्र संपत राज। आप कैसे हैं? सभी मस्त होंगे। पशुपालन वाली क्लासें चल रही थी और पशुपालन का नेक्स्ट भाग है आज, बहुत इंपॉर्टेंट और महत्वपूर्ण भाग रहने वाला है, जिसमें गौमूत्र को लेकर अपन या फिर गोबर और मूत्र को लेकर इसके निष्पादन, उचित निष्पादन कैसे किया जाता है, इस प्रकार के जो टॉपिक है बड़ा इंपॉर्टेंट टॉपिक रहने वाला है। अगर आप मेरा वीडियो फर्स्ट बार देख रहे हैं तो इससे पहले और पशुपालन वाले बहुत से वीडियो डाल रखे हैं, आपको कंप्लीट देखना चाहिए ऐसा मुझे लगता है। चलो लाइव फ्रॉम क्लासरूम के बीच में आपका स्वागत है। आज वाला जो चैप्टर है इसके नोट्स बनाना बहुत अच्छा टॉपिक रहने वाला है। आज हम जो बात करेंगे वो रहेगा आपके पशुपालन का। पशुपालन जब भी हम करते हैं भाई, तो पशुपालन के अंदर जो पशु रखेगा तो उसकी गोबर भी होगी और उसका मूत्र भी होगा। तो गोबर और मूत्र करेंगे क्या? गोबर और मूत्र का कुछ न कुछ तो निष्पादन होना चाहिए। हम गाँव में क्या होता है कि गाँव में ऐसा होते ही नहीं, गाँव में क्या कर लेते हैं भाई, भैंस को इधर बांध रखा है, भैंस ने भैंस मूत्र किया, भैंस मूत्र तो अब क्या काम में ले, तो कहते हैं कि भाई या तो सूर्य की किरणों से सूख जाएगा या फिर उसके ऊपर कोई मिट्टी है, कोई ऐसा कूड़ा कचरा है वो डाल दो और वापस सुखा दो। पर जहाँ डेयरी फार्म हाउस होते हैं बड़े बड़े, वहाँ पर इसका बहुत बढ़िया उपयोग होता है। और डेयरी फार्म पर उपयोग करने के लिए क्या करना पड़ेगा भाई, डेयरी फार्म के ऊपर जैसे मान लो 200 गायें रखे तो 200 गायें रो मूत्र कितो होवे, 200 भैंसा रखे, भैंस तो मूत भी घणो करे, गाय सु डबल करे। हम जे भैंस भैंस एक बार शुरू हो जाती है तो भाई पाँच मिनट नहीं रुकती वो, मजे से आनंद से। <laughs> हाँ तो देखो हम जे मान लो डेढ़ सौ भैंसा है, अब डेढ़ सौ भैंसा का मूत्र करेगा तो ऐसे लगेगा कि भाई कोई एक साथ अगर वो मूत्र इकट्ठा होकर जाएगा, ऐसा लगेगा कोई नाली में पानी आ रहा है, कोई टैंकर लीक हो गया है, कोई फूट रही है, इस प्रकार से पानी है, पानी की तरह गौमूत्र बाहर आएगा। तो उसका निष्पादन कैसे करेंगे, तो इसके लिए एक उचित चीज़ें हैं वो देखें। गोबर है तो गोबर को क्या प्रयोग हो, हम गोबर अलग अलग होवे, प्रयोग सब अलग अलग होवे। जैसे गाय की गोबर अलग होती है, भैंस की गोबर अलग होवे।
घोड़ी की गोबर अलग होए, गधे की गोबर अलग होए, हाथी की गोबर अलग होती है। हम भाई दस भैंस की या दस गाय की गोबर एक हाथी के बराबर होती है। कहते हैं ना कि जो एक मारवाड़ी भाषा में कहावत है कि हाथी खावे भी घणो तो गोबर भी घणो करे, यानी जो जितनो बिजनेस बड़ो होला नहीं वो तो पैसो खावेला। तो हाथी जानवर बड़ा है, बड़ा जानवर है तो खाएगा ज़्यादा, खाएगा ज़्यादा को तो गोबर भी वापस ज़्यादा निकालेगा, ठीक है ना। तो कहीं न कहीं जो खाया हुआ है मेन चीज़ें काम आ जाएगी और बची हुई जो चीज़ है वो क्या बन जाएगी, बर ही बर गोबर बन जाएगी। क्या बन जाएगी? गोबर। बची हुई चीज़ें आपकी क्या बन जाएगी भाई? गोबर बन जाएगी। आई बात समझ में? अब देखो इस गोबर का थे के के उपयोग कर सको, इस गोबर से हम क्या क्या कर सकते हैं, इस गोबर से गांवों के अंदर क्या क्या चीज़ें हो सकती हैं। देखो पहला तो होता है इस गोबर का ईंधन के रूप में अपन काम ले सकते हैं। ईंधन के रूप में मतलब, मतलब है कि भाई आप इन्हीं थेपड़ी बना सका, हम इसकी क्या बना सकते हैं, थेपड़ी। हम इसका क्या बना सकते हैं, उपला। हम इसका क्या बना सकते हैं, छाना। है भाई राजस्थानी शब्दावली है। इन चीजों का प्रयोग कर सकते हैं। तो पहली ये होती है कि कोई, कोई भी पशु की गोबर है, गोबर को धूप में सुखा दो, या तो सीधी डाल के सुखा दो या फिर उसको आकार दे दो, ठीक है ना। एक माला भी बनती है बड़बुंजा। एक बार राजस्थानी में शब्दावली में सवाल आया था, बड़बुंजा क्या होता है? बड़बुंजा तो गोबर के थेपड़ी से जो माला बनती है वो बड़बुंजा कहलाती है। क्या कहलाती है? बड़बुंदा। जो होली के अवसर पर होलिका को ये माला पहनाते भाई, तो बड़बुंजा। आई बात समझ में? दूसरा गोबर का उपयोग क्या हो सकता है? दूसरा गोबर का उपयोग ये हो सकता है कि भाई या तो गोबर गैस प्लांट बना दो। गोबर गैस, गोबर गैस प्लांट बनाने में आप काम ले सका, या फिर आप जो गोबर का उपयोग है वो क्या कर सकते हैं, तो हम इसका खाद बनाने में प्रयोग कर सकते हैं। गोबर की हम खाद भी बना सकते हैं। और भी बहुत सारी चीज़ें हैं जिसका गोबर का उपयोग हो सकता है। हम जो गोबर के अलावा जैसे मूत्र आ जाए तो जैसे गोमूत्र है भाई, जैसे गोमूत्र, हम गोमूत्र का अपन किस में रिफाइनरी के अंदर गो गोमूत्र रिफाइनरी लग रखी है, तो गोमूत्र का ज़्यादातर प्रयोग औषधियों में होता है। भाई पशु तो बहुत देखे हैं, पर गाय का एक ऐसा पशु है, गाय एक ऐसा पशु है जिनके गोमूत्र से हजारों प्रकार की औषधि बनी है। और विश्व की पहली गोमूत्र बैंक है, गोमूत्र रिफाइनरी है, वो आपके पथमेड़ा गौशाला में लगी है जालोर के अंदर। हम सांचौर जालोर एक ही बात है, ठीक है ना।
हाँ, गौ गौमूत्र बैंक है बिल्कुल। आज भी गढ़ के अंदर पंडित जी आते पहले कहते गौमूत्र का छिड़काव करो। किसका छिड़काव करो? गौमूत्र का। विघ्न हरण मंगल करण गणनायक गणराज रिद्धि सीधी सहित पदार्थ जो पूर्ण कर जो काज। और उसमें क्या करते हैं, गौमूत्र का छिड़काव करते हैं, उससे क्या हो जाता है, शुद्धिकरण हो जाता है। क्या हो जाता है भाई? शुद्धिकरण हो जाता है। काफी लोग गौमूत्र का सेवन करते हैं। युगांडा जैसे देश हैं, अफ्रीका के कुछ ऐसे देश हैं जिसमें लोग गौमूत्र से नहाते हैं, गौमूत्र को पीते हैं, यानी गौमूत्र इतना काम लेते भाई बहुत। जो दवाइयां में टेस्ट करता वो तो करते ही है ना। चलो भाई, तो ये है अभी गोबर का और मूत्र का उपयोग हो सकता है। अब गोबर की भी बात करा, गोबर की बात करा, जैसे गोबर के अंदर जैसे मान ला गोबर है, हम गोबर के के प्रकार की होवे, आज ये भी चीजें पढ़नी पड़े अपन पशु परिचर में। थे पशु परिचर बनो, काल ने थे गया थे जाए और थे केवो लागी भाई पशु बीमार है, पशु गोबर करी नहीं करी, कि करी, मन दिखाओ के की करी। थे गोबर देखन पहचान जाओ इस पशु ने कमी, मतलब इस पशु को क्या की बीमारी है, कि पशु ने कमजोरी तो नहीं हो रखी है, पशु को कोई कब्जी तो नहीं हो रखी है। और जे कोई पशु ने कब्ज होवे तो वो गोबर कैसी करेगा, बहुत टाइट गोबर करेगा, ठीक है ना, एकदम जो ठोस अवस्था के अंदर आएगी। और जे कोई पशु को कब्जी नहीं हुए और दस्त लाग रखी है तो भाई देख लो थे दस्त लाग रखी हो तो ठीक है ना, उसे तड़का कहते हैं। हम्म, सपाट रोड़ा खराब कर देला, ठीक है ना। हाँ, और हर जगह करेगी वो। हरियाणा के अंदर होली खेलते ऐसे, जब हरियाणा में होली खेलते तो उधर क्या करते हैं, भैंस के तबेले में, भैंस के तबेले में थोड़ा सा पानी का छिड़काव करते हैं, और एक होती है भाई आपके गोबर, और पानी और गोबर दोनों का करते हैं मिश्रण। क्या करते हैं? मिश्रण। जी अपन कोई अटे भैंस ने दस्त लागती रहे, जे वह भैंस कैसी गोबर करे, इस ऐसा गोबर का बनाया जाता है मिश्रण, और फिर आदमी को उसके अंदर रगड़ा जाता है। काफी बीमारियां दूर हो जाती है, काफी बीमारियां दूर हो जाती है, ठीक है ना। एंग की होली खेले भाई, जैसे कहते हैं गोबर के कांडे की होली, ठीक है ना भाई। तो देखो, तो गाय भैंस का कोई भी होवे तो भी इन्हें आपा गोबर क्या करा, गाय भैंस का कोई भी है तो आपा यहाँ गोबर क्या, जे गाय भैंस के अलावा कोई बकरी की गोबर है तो बकरी की गोबर ने कहीं क्या, मींगणी, तो मींगणी, बकरी की गोबर ने क्या कहा, मींगणी क्या। जैसा आ गया था के, जैसा आ गया था के हाथी, जैसा था के आ गया घोड़ा, जैसा था के आ गया गधा, तो हाथी घोड़ा गधा ए के गोबर ना क्या करा लीद, लीद क्या क्या लीद। तो देखो गोबर के ही अवशिष्ट पदार्थ है, जैसे अपन गोबर क्या करा, मींगणी क्या करा, लीद क्या करा, अलग अलग भाषा में अलग अलग बातें क्या करा, ठीक है ना। तो आज अपन जो टॉपिक पढ़ाला वो बहुत इंपॉर्टेंट रहने वाला है, गोबर और गोमूत्र हो या कोई भी दूसरा मूत्र हो, उसके उचित निष्पादन क्या हो सकता है, उसका काम क्या हो सकता है। तो देखो भाई थ्योरेटिकल टॉपिक है, ज़्यादा कोई विशेष बात है कोई नहीं, पर आ इतनी ध्यान रखनी है कि भाई कौन से पशु के गोबर को क्या कहते हैं, आ थोड़ी नॉर्मल चीज़ जानकारी होनी बहुत जरूरी हो। तो साथ साथ में थे नोट्स बनाओला, साथ साथ में ही नोट्स बनाना आपको, ठीक है ना। देखो भाई गाँवों में आपको पता है भाई गोबर बहुत इंपॉर्टेंट होती है। अब तो क्या है ना कि जैसे आईफोन प्रो मैक्स वगैरह न वन प्लस के फोन आ गए तो बेटा सीधा चैट करता है, hi hello how are you. गाँव में ऐसा नहीं होता था पहले भी। देखो प्यार मोहब्बत आज से नहीं होते हैं, जब मनुष्य जन्म की उत्पत्ति हुई है, मनुष्य नाम की एक चीज की उत्पत्ति हुई, उस समय से भी प्यार मोहब्बत हो रहे, तभी तो ये वंश वृद्धि आगे आगे बढ़ रही है और तुम जैसे नमूने पैदा हुई हुए। हम देखो पहले गाँवों में सबसे अच्छा बहाना था, जैसे अभी सिनेमा हॉल हैं, ऐसे हैं, बाग बगीचे, थिएटर, मूवी, उस समय सबसे अच्छा पशु, और पशु चराने जाता था तब वो मामला सेट कर लेता था। हम कोई भी आदमी कोई भी लुगाई है मिलना चाहता था तो मिलने का बहाना क्या था, गोबर, ठीक है ना। हम वो गांव से बाहर आती थी, अब गोबर अरे अरे समझ लियो या टॉपिक में काम आएगा। तो वो क्या करते हैं कि भाई जे कोई भी महिला है, कोई लड़की है, तो वो क्या करती, गांव से यानी कि घर से काफ़ी दूर दो सौ ढाई सौ तीन सौ मीटर दूर गोबर डालने के लिए आती थी। गोबर हमेशा घर से दूर डाली जाती है। हम ना एग्जाम आवेला गोबर पशु जो पालन होता है उस स्थान से कितनी दूरी पे होनी चाहिए, तो यहाँ हटा वाला। तो वो क्या करती, गोबर डालने दूर जाती थी दो सौ ढाई सौ मीटर, ठीक है ना। तो वहाँ पे बातें चीत हो जाती, इशारा विशारा हो जाता आपस में, ठीक है ना। वो तगारी हिला देती, मैं डाल दी वापस जा रही हूँ। तो ऐसे कोई काम होता है, ऐसे इशारा कर लेते थे। तो एक बहुत अच्छे शायर ने एक बहुत अच्छी शायरी लिखी है इस गोबर के, कि गोबर फेंकने के बहाने वो हमसे मिलना आया करती थी, गोबर फेंकने के बहाने वो हमसे मिलने आया करती थी, मोहब्बत के दुश्मनों ने भैंस ही बेच दी। आई बात समझ में? गोबर फेंकने के बहाने वो हमसे मिलने आया करती थी, मोहब्बत के दुश्मनों ने भैंस ही बेच दी। अब भैंस ही नहीं रही तो फिर गोबर कहाँ से आएगी और फेंकने कैसे आएगी? तो भाई गोबर का भी जिंदगी में बहुत बड़ा उपयोग है। हम देखो है क्या क्या चीज़ें वो देखो। इससे पहले अगर आप अभी तक टेलीग्राम ग्रुप से नहीं जुड़ा तो जुड़ जाओ भाई। ये अपना व्हाट्सएप नंबर जारी, जारी कर रखा है ताकि कोई प्रॉब्लम आवे तो चौबीस घंटा आपने प्रॉब्लम रो सॉल्यूशन करना भरपूर प्रयास है। ऑनलाइन जो भी मेरा वीडियो भाई पहली बार देख रहा है, व्हाट्सएप ग्रुप पे अभी तक आप ज्वाइन नहीं किया ज्वाइन कर ले, टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन नहीं किया तो ज्वाइन कर ले। इसके अलावा पशु परिचर।
एमसी क्यूब नामू एक और अपनो चैनल है, बट प्रैक्टिस चले क्वेश्चनरी आप प्रैक्टिस भी कर सको, ठीक है ना। चलो भाई हम बात करें आज गोबर का उचित निष्पादन। गोबर का उचित निष्पादन करने के लिए क्या क्या चीजें करनी है। देखो भाई हम बात करते हैं गोबर के, तो देखो भाई पशु का गोबर, पशु का गोबर या तो मींगणी हो सकती है, लींद हो सकती है, बिट प्रतिदिन ठोस अवशिष्ट के रूप में उत्पन्न करते हैं। अलग अलग पशुओं के गोबर को अलग अलग कहते हैं। या तो कोई गोबर, या तो कोई पशु है वो गोबर उत्पादित करेगा, जे गोबर नहीं करे तो वो मींगणी कर सकता है, मींगणी नहीं करे तो वो लीद करेगा, लीद नहीं करेगा तो बीट करेगा, ठीक है ना। ये ठोस अवशिष्ट के रूप में उत्पन्न करते हैं। तो अब आपको क्या करना है कि जो गोबर होती है उस गोबर को करना क्या है, पहले तो दिन में दो बार गोबर उठानी चाहिए। दिन में कितनी बार गोबर उठानी चाहिए? दिन में, दिन में था कि कम से कम दो बार तो गोबर उठानी चाहिए, ठीक है ना, सुबह शाम। हम देखो गोबर का निष्पादन करने के लिए पशुपालन दूर एक गड्ढा बनाए तथा गोबर का उसी जगह डाले जिसमें वातावरण स्वच्छ रहे तथा मच्छर मक्खियां हानिकारक जीवाणु नहीं पनपे, वह उसी गोबर को खाद के रूप में उपयोग किया जाए। ये कहना क्या चाह रहा है समझा आप? जे था के गौशालो है, बी गौशालाओं या था के पशुपालन विभाग है, जैसे था के आ डेयरी आ गेट है, पर यहाँ पर आपके बंद रखे हैं मवेशी, इधर मुंह करके इधर मुंह करके, दो प्रणाली बताई ना, आ, वापस इधर मुंह कर लिया, हेलो भाई इधर मुंह कर लियो, ये इस प्रकार से आपके पशु है। तो यहाँ से आपको दूरी पर, यहाँ से आपको क्या करना है, दूरी पर, दूरी पर आपको क्या करना है, गोबर डालनी है। गोबर डालने के लिए ये दूरी होनी चाहिए इसके बीच में, एक होने के वहीं पे आपको डाल दो, ये दूरी है, दूरी के अंदर यहाँ पे क्या करना है, आपको एक गड्ढा बनाना है, ठीक है ना, ऐसे, और गड्ढा बना दिया, और इस गड्ढे के अंदर क्या डालो, गोबर। गोबर को खुले में भी नहीं डालना चाहिए, धीरे धीरे इस गड्ढे में डालना चाहिए। गड्ढे में डालने के बहुत से उपयोग हो सकते हैं। एक तो पहला वो सड़ जाएगा, सड़ना, गैस बढ़ना और खाद बढ़ना। वो सड़ेगा तो उसकी गैस भी बन जाएगी, खाद भी बन जाएगी, ठीक है ना। तो इससे क्या होगा कि आसपास में, आसपास में जैसे आपके अभी बताया ना, जैसे आपके आसपास में ना कोई मच्छर पैदा को नहीं होवे, कोई माखी पैदा को नहीं होवे, हानिकारक जीवाणु पैदा को नहीं होवे, इसीलिए हमेशा पशुपालन से दूर रखना चाहिए। क्या करना चाहिए? दूर रखना चाहिए। आई बात समझ में? चलो अब जब आप बात करा, ये बात करा पशु आवासों से गोबर प्रतिदिन दो बार उठाना चाहिए तथा इसे एक गड्ढे में डालना चाहिए। यहाँ से आपको गोबर दिन में कितनी बार भाई, दिन में दो बार उठाना चाहिए।
दो बार उठाकर किस में डालना चाहिए, सीधा इसमें, ठीक है। तो सबसे पहले हेडिंग लगाओ थे गोबर का उचित निष्पादन, हेडिंग डालो गोबर का उचित निष्पादन और इसके अंदर लिखना शुरू करें। लिखे भाई पशु के गोबर ऑब्लिक मींगणी ऑब्लिक लीद बिट प्रतिदिन ठोस अवशिष्ट के रूप में उत्पादित करते हैं या उत्पन्न करते हैं, प्रतिदिन ठोस अवशिष्ट के रूप में उत्पन्न करते हैं। ओके, सेकंड पॉइंट आपको लिखना है गोबर का निष्पादन करने के लिए, लिखो जैसे मैं बोलूं वैसे लिख लो। गोबर का निष्पादन करने के लिए पशुपालक को, पशुपालक को एक दूर गड्ढा खोदकर, एक दूर गड्ढा खोदकर दिन में दो बार, दिन में दो बार गोबर उठाकर उस गड्ढे में डालनी चाहिए, जिससे दिन में दो बार गोबर उठाकर उस गड्ढे में डालनी चाहिए, जिससे, जिससे मच्छर, मक्खियां या हानिकारक जीवाणु पैदा नहीं होए, जिससे मच्छर, मक्खियां या फिर हानिकारक जो जीवाणु है वो आपके पैदा नहीं होए। ओके, चलो, ताकि फिर भी समझ में नहीं आया तो डायग्राम बना सको था और बढ़िया समझ लो, है ना। लो भाई, अब गोबर निष्पादन हेतु गड्ढे का मापदंड क्या होना चाहिए? थे कोई भी खाडो तो खोदो ना, गोबर डालने के लिए हमें कहीं करना पड़ी, खाडो खोदा, खाडो खोदेगा तो खाडा रो कोई एक माप रिया करे, कहते हैं खाडो की तो गहरो रहेला, खाडो की तो ऊंडो रहेला, खाडो की तो बड़ो रहेला, बिन गहरो किया बांधाला। तो देखो थे अगर कोई भी घाटो खोदो, जैसे ये पशुपालन है यहाँ से, तो पहली बात तो कितना 200 से 300 फीट, 200 से 300 फीट की क्या होनी चाहिए दूरी, 200-300 फीट की दूरी, ठीक है ना। अब यहाँ पर जहाँ गड्ढा खोद देते हैं, ये मान लो ये गड्ढा खोद दिया, ठीक है भाई, ये अपन ने गड्ढा बना दिया, ये धरातल के बराबर हो गया, ठीक है। हम धरातल ऊपर जो गड्ढो बनाया अपन, हेलो भाई, ये हमने बना दिया धरातल से ऊपर का गड्ढा, ठीक है। और जो नीचे रेड वाला दिख रहा है ना, ये हो गया आपके हेलो, ये हो गए जमीन के अंदर, ये हो गए जमीन के ऊपर, ठीक है ना। अब ये जो जमीन के ऊपर रखते हैं ना, एक ही ऊंची होती है, कम कम ये जो ऊंची है ना, ये ऊंची होनी चाहिए कम से कम चार फीट। कितनी होनी चाहिए भाई? चार फीट ऊंची होनी चाहिए। और फिर ऊपर से एकदम ढका हुआ होना चाहिए, ऊपर से इसको ढक दो, खुला नहीं रखना, ऐसा नहीं तो दूसरा जानवर ने भी मार दो। अब जे ऊपर आप ढका तो ऊपर ढकने से क्या होगा कि अंदर गोबर पड़ा पड़ा सड़ जाएगा, अंदर पड़ा पड़ा जो गोबर मूत्र होता है, गौमूत्र होता है, भैंस मूत्र होता है, कोई भी मूत्र को भी गोबर के साथ में इंक्लूड कर दो, साथ में लेकर इसके अंदर डाल दो। अमथन कई करना है, इसके अंदर गोबर डालना है, गोबर डाल के ऊपर से ढक दो, गोबर आएगी नीचे और नीचे आकर गोबर यहाँ पर जमा हो जाएगी। क्या हो जाएगी? जमा होने लग गई। हाँ, धीरे धीरे पूरा में ऐसे गोबर आ जाएगी, गोबर आकर यहाँ पर क्या हो जाएगी, हेलो, ये गोबर यहाँ पर जमा हो जाएगी और जमा होकर ये धीरे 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 यही गोबर आपके सड़ने लग जाएगी, धीरे धीरे यही गोबर आपके क्या करने लग जाएगी, सड़ने लग जाएगी और इस प्रकार से होने लग जाएगी। ये सड़ने लग गई। अब इससे खाद भी बन गया, इससे गैस भी बना सकते हो, कुछ भी बना सकते हो। तो गोबर निष्पादन के लिए आपको करना क्या होगा, तो देखे भाई, गोबर निष्पादन हेतु गड्ढे का मापदंड, हेडिंग लगाओ, हेडिंग लगाओ, गोबर निष्पादन हेतु गड्ढे का मापदंड। एक गोबर के निष्पादन हेतु गड्ढे का मापदंड क्या होना चाहिए? ए था के तीन चार पॉइंट लिखे डालो। पहलो डालो, पशुपालन से गड्ढा कम से कम 200 से 300 फीट की दूरी पर होना चाहिए। पशुशाला से गड्ढा है वो कम से कम 200 से, पशुशाला से जो गड्ढा है वे कम से कम 200 से 300 फीट की दूरी पर होना चाहिए। गड्ढे के आसपास जल स्रोत नहीं होना चाहिए, पानी नहीं होना चाहिए, ठीक है ना। एकदम सूखी जगह पर जे गांव में कोई धड़ो होवे, धड़ो यहाँ होवे कि जे अबे बारिश री बारिश री पानी में भर गो तो क्या ना गुड़ गोबर एक करना, सुन गंदे राई तो फैल जाला, पूरा गांव रे में बदबू कर दोला, ठीक है ना, जीणो आराम कर दोला ते लोग। तो ऐसी जगह पर जहाँ पानी का भराव नहीं हो उस जगह पर गड्ढा बनाना चाहिए। गड्ढे की दीवारें चार फीट ऊंची तथा ऊपर से ढका हुआ हो, जैसे हमने डायग्राम बनाया वैसे, और गड्ढा भर जाने पर ऊपर से बंद कर देना चाहिए जिसमें अंदर गोबर सड़कर खाद बन जाए। जे गड्ढा पूरा कंप्लीट भर गया, दूसरा गड्ढा खोद दो और उस गड्ढे को ऊपर से बंद कर दो कुछ दिनों के लिए, तो वो अंदर पड़ा पड़ा एकदम खाद बन जाएगा। ये कोई पेड़ पौधा की शाखाएं हैं, कोई पत्ते हैं, कोई अवशिष्ट ऐसा पदार्थ है, ऐसी कोई घास फूस है जो आपके काम नहीं आ रही, वो भी अंदर डाल दो। अंदर डालो, अंदर वो गल कर क्या बन जाएगी, खाद बन जाएगी एकदम। क्या बन जाएगी, खाद। चारों पॉइंट छाप लिया आपने, लिख लिया भाई चारों पॉइंट।
हम देखो आगे क्या करना है। गोबर निष्पादन हेतु दो प्रकार की भौतिक विधियों का प्रयोग होता है। गोबर निष्पादन हेतु दो प्रकार की भौतिक विधियों का प्रयोग करा पा, यानी कि गोबर ने ठिकाना लगाने वास्ते दो विधि है। दो विधि कही है, एक तो भस्मीकरण। भस्मीकरण क्या करा, जे आ कोई गोबर है, इन गोबर ही बढ़िया थे बना दो गोल गोल एकदम कहीं बना दो थेपड़ी, यहाँ रोटी हो ना, यहाँ थेपड़ी बना के इसकी कटिंग कर दो और कटिंग करके इसको जलाने में काम ले लो। तो देखो भाई, गोबर की थेपड़ी, थेपड़ी के रूप में थाप कर सूर्य की रोशनी में सुखा देते हैं, मतलब धूपरे में सूख जावेला और सूखने के बाद इसका उपयोग ईंधन के रूप में करते हैं, यानी जला दो, भस्म कर दो। ईंधन के रूप में जब भस्म हो गई, भस्म होने के बाद जब बबूती बनती है, राख बनती है, क्या बने भाई, बबूती या फिर राख। जब वो राख बन जाती है उसको खाद के रूप में प्रयोग कर लेते हैं। किसके रूप में? खाद के रूप में भी प्रयोग कर सकते हो आप। किसको भाई? राख को। आई बात समझ में? तो देखो गोबर को थेपड़ी के रूप में थाप लो, थाप कर धूप में सुखा दो, धूप में सूख जाए तो इसको जलाने में काम ले लो। ये काम आती है भाई आपके जलाने में, और जलाने में भी ईंधन के रूप में। किसके रूप में? ईंधन के रूप में। ओके, चलो दूसरी है दफन विधि। दफन विधि आ वाली, आ दफन विधि है, यानी कि जमीन में गाड़ दो। गोबर को गड्ढे में डालकर सड़ाया जाता है ताकि वह सड़कर खाद के रूप में प्रयुक्त किया जाए। तो या तो उसको जला दो या फिर खाद बना दो। खाद बनाने के लिए हमें क्या करना पड़ेगा, गोबर को दफनाना पड़ेगा। इसमें तो थेपड़ी बना दी, इसमें अपन को गड्ढा बना के जमीन आ गई, जमीन के अंदर भी गड्ढा बनाओ, गड्ढा बना के ऊपर से ऐसे कर दो, इसमें से गोबर डालो, गोबर धीरे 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 इसमें गड्ढे में भर जाएगी, तो इसको ऊपर से ढक दो, तो ऐसे हो जाएगी दफन विधि। ये कौन सी हो जाएगी भाई? दफन। हेलो भाई, दफन विधि। और इससे क्या हो जाएगा, खाद बन जाएगा। क्या बन जाएगा? खाद। इससे खाद तैयार हो जाएगा। तो हेडिंग लगाओ भाई दोनों, भस्मीकरण, गोबर को थेपड़ी के रूप में थाप कर सुखाकर जलाने के रूप में काम ले लो। गोबर को थेपड़ी के रूप में थेपड़ी के रूप में थाप कर उसको धूप में सुखाकर ईंधन के रूप में जलाने के लिए काम लेते हैं। ईंधन के रूप में जलाने के लिए क्या लेते हैं भाई? काम लेते हैं। दूसरा लिख लो थे दफन विधि, गोबर को गड्ढे में डालकर सड़ाया जाता है, फिर उसका खाद बना दिया जाता है। गोबर को गड्ढे में डालकर, गोबर को गड्ढे में डालकर जलाया जाता है, फिर उसका खाद बना दिया जाता है। क्या बना दिया जाता है भाई? खाद बना दिया जाता है। ओके, चलो भाई चला आगे। तो देखो अब एक तो आ गई भौतिक विधि और एक होगी रासायनिक विधि। हम रासायनिक विधि में क्या होता है, हेलोबार होता है, ये पाउडर होता है। हेलोबार क्या होता है भाई, हेलोबार पाउडर होता है, ये एक पाउडर के रूप में होता है। इस विधि में हेलोबार को 10 लीटर पानी में, कितने लीटर पानी में, ये यहाँ से ऐसे ऐसे सवाल आते हैं, 10 लीटर पानी में घोल कर 24 घंटे के लिए रख दे, फिर इसे 10 क्यूबिक फुट गोबर की दर से उनके ऊपर जब छिड़काव करेंगे, छिड़काव करने से वो खाद में परिवर्तन हो जाएगा। किस में परिवर्तन हो जाएगा, खाद में। आई बात समझ में। जैसे आप बेंजियम हाइड्रोक्लोराइड की भी बात करें तो 200 ग्राम होना चाहिए। डीडीटी, डीडीटी और बेंजियम हाइड्रोक्लोराइड को प्रति वर्ग फीट गोबर पर छिड़क दें, ठीक है ना। तो ये तो रासायनिक विधि द्वारा गोबर का उपयोग होता है। हाँ अभी लिख लेना, पहले दो और समझ लो। सोडियम इसमें आ गया ना, ये रहा बेंजियम हाइड्रोक्लोराइड यहाँ पे था, हाँ ठीक है, ठीक है ना। हम देखो भाई सोडियम, सोडियम फ्लोरोसिकेट और एक होता है बोरेक्स। इसकी बात करें तो एक पौंड इस पदार्थ को 15 गैलन पानी, पानी जैसे पेट्रोल होता है ना, उसको तेल होता है, उसको गैलन में मापा जाता है, तो 15 गैलन पानी में घोलकर गोबर को उसमें डुबा देंगे, ठीक है ना। तो आप भी एक रासायनिक विधि है। बोरेक्स के अंदर क्या होगा, 15 पौंड बोरेक्स के पाउडर को 16 क्यूबिक फीट गैलन पर छिड़क दे अथवा 1 पौंड बोरेक्स पाउडर को 6 गैलन पानी में घोलकर उसमें भी काम ले लियो। तो देखो भाई यह है कि सवाल क्या बने लो, सवाल बढ़ने का तरीको है। पहला, रासायनिक विधि में कौन सी विधि काम आती है, हेलोबोर, बेंजियम हाइड्रोक्लोराइड। उसके बाद अपन बात करा सोडियम वाली ले लो या फिर बोरेक्स वाली ले लो, तो यहाँ जगह कोई दूसरो एक ऑप्शन दे दियो आपने, तो ये एक सवाल बढ़ने का आपके बीच में तरीका रहता है, ठीक है ना। तो ये भी एक तरीका रहता है, ठीक है। तो छाप लियो, पहले ये लिख लो, हाँ जल्दी लिखो। 10 लीटर पानी और 24 घंटे याद रखना, ठीक है ना। इसमें 200 ग्राम डीडीटी और एचबीसी, ठीक है ना। मात्रा कटे को पूछे नहीं था कि तो ध्यान रख लेना कि इस विधि का प्रयोग कहाँ कहाँ पर किया जाता है। रासायनिक विधि किन किन विधि द्वारा गोबर के निष्पादन में काम ली जाती है, और आप थोड़ा सा ध्यान रख लियो, ठीक है। चलो दो ये लिख लिया आप, मैं तो कहूँ केवल नाम लिख लो तो भी काफी है आपके लिए, ठीक है। चलो भाई।
अब ये बात करा आप आगे, और आगे क्या बात करना है, देखो आगे है गोबर निष्पादन की जैविक विधियां कौन कौन सी है। जैविक विधियों में जैसे गोबर का अपन निष्पादन की बात करें तो करने के लिए कुछ विशेष प्रकार की गैस बनाई जाती है, गोबर गैस कहते हैं ना। इस प्रक्रिया में तापमान का बढ़ाया जाता है तथा गोबर से गैस बनाई जाती है। गोबर का पहले क्या होगा, गोबर का तापमान बढ़ेगा। वैसे भी गर्मी के अंदर जब गड्ढा अंदर होगा ना, जो प्लांट होता है वो जमीन के अंदर होता है और अंदर हमेशा तापमान बढ़ता है, और तापमान बढ़ने से गैस बनेगी, गोबर गैस। तो गोबर से जो गैस बनाई जाती है, हम गोबर गैस में भी बहुत सी गैसों का प्रयोग होता है, अभी बताएंगे अपन। एक तो वो हो सकता है कि ज़मीन में गड्ढा खोद के या फिर प्लांट के अंदर अगर कहीं बनाते हैं तो उसके अंदर तापमान बढ़ा के उससे गैस बनाई जाए। क्या बनाई जाए, गैस। दूसरा है बिछाना सुखाना। इस विधि में गोबर की थेपड़ी थोपाकर सूर्य की रोशनी में सुखाकर जलाने में काम ले लो। तो आ गोबर निष्पादन जो जैविक विधियां हैं इनमें या तो आप गोबर ने सुखाइन फाचो काम ले लो और यहाँ पर इन्हों गैस बना दो। कहीं बना दो, गैस। हम गोबर गैस बनाने के लिए क्या क्या करना पड़ता है वो देखो। तो हेडिंग लगाओ गोबर निष्पादन की जैविक विधियां, और ये दोनों पॉइंट छाप लो आप। गोबर निष्पादन की जैविक विधियां, जैविक विधि में गोबर का कुल मिलाने या कहना मतलब वही है कि या तो आप गोबर गैस बनावाला या फिर आप वापस सुखा देला। तो गोबर गैस का यहाँ पर सबसे इंपॉर्टेंट चीज रहने वाली है गोबर गैस क्या, वर्मी कंपोस्ट भी अपन पढ़ेंगे, पर ये इसमें वर्मी कंपोस्ट का नहीं पढ़ रहे हैं, ठीक है ना। अभी तो केवल गोबर गैस का ही बता रहा हूँ, वर्मी कंपोस्ट का पूरा एक चैप्टर लूंगा, ठीक है ना। ओके, अब देखो भाई गोबर गैस प्लांट की बात करा तो गोबर गैस प्लांट में निम्न स्थान पर लगाना सुविधापूर्ण होता है। गोबर गैस प्लांट लगाने के लिए पहले स्थान चुनना चाहिए आपको, वह स्थान जहाँ बड़ी संख्या में गाय भैंस पाली जाए। एक को नहीं था कि घर पे चार गाय हैं गोबर गैस प्लांट लगा दियो और आधी बार थे गाय ने भूखी रखो गोबर कहीं कर ले। हाँ तो थोड़ा ध्यान रखियो, कम से कम कम से कम डेढ़ सौ दो सौ ढाई सौ तीन सौ पाँच सौ गाय तो होनी चाहिए जहाँ अधिक मात्रा में गोबर हो, गोबर भी अधिक होनी चाहिए। आई बात समझ में? तो तो गोबर गैस प्लांट सक्सेस है, वरना कोई मतलब को नहीं। गोबर गैस प्लांट के लाभ क्या क्या हुए? तो देखो गोबर का वैज्ञानिक तकनीकी तकनीकी से निष्पादन होगा, पहलो लाभ वो है। दूसरा, पशुशाला के आसपास का वातावरण स्वच्छ हो जाएगा, बिल्कुल स्वच्छ होगा क्योंकि फालतू गंदगी होगी नहीं। गोबर से होने वाली बीमारियां परजीवी पर नियंत्रण करेगी, बिल्कुल करेगी, एकदम सही बात है। और इसे खाद उत्पादन में भी होता है, बचा हुआ जो अवशिष्ट रहेगा वो अपन किस में काम ले लेंगे, खाद के अंदर काम ले लेंगे भाई। किस में काम ले लेंगे, खाद के अंदर, ठीक है ना। बचा हुआ जो अवशिष्ट है वो अपन किस में काम ले लेंगे, खाद के अंदर ले लेंगे। तो छापो इसको, गोबर गैस प्लांट निम्न स्थान पर लगाना सुविधापूर्ण होगा। तो पहला आ जाएगा जहां पर बड़ी संख्या में गाय भैंसे हो और जहां अधिक मात्रा में गोबर हो।
फिर आपको लिखना है गोबर गैस प्लांट के लाभ क्या है, और उसके बाद में अपना लास्ट पॉइंट रहेगा वो रहेगा कि गोबर गैस के अंदर कौन कौन सी गैस होती है सबसे इंपॉर्टेंट, सबसे इंपॉर्टेंट भी वही रहने वाला है, ठीक है ना, जो आपके एग्जाम में पूछा जा सकता है। तो गोबर गैस प्लांट के लाभ लिख लियो। पहलो कई लाभ है, गोबर का वैज्ञानिक तकनीकी से निष्पादन होना। फिर लिखो थे पशुपालन का आसपास का जो वातावरण है वो स्वच्छ रहता है। फिर लिखना था कि गोबर होने वाली बीमारियां परजीवी पर नियंत्रण करती है और इसमें खाद का उत्पादन भी होता है। किसका उत्पादन होता है? खाद का उत्पादन भी होता है। हमने गोबर गैस के प्लांट के बारे में पढ़ लिया, क्या क्या चीज़ें बातें ध्यान रखनी चाहिए। चलो अब इसके बाद एक महत्वपूर्ण होता है कि भाई जो गोबर गैस होती है, गोबर गैस के अंदर कौन कौन सी गैसों का मिश्रण होता है, ये आपके एग्जाम में पूछा जाता है। तो गोबर गैस के प्लांट से उत्पादित जो ऊर्जा का उपयोग होता है वो किन किन के माध्यम से होता है। तो पहले देखो थे गोबर गैस को काम ले सको ईंधन के रूप में, आप इसका काम ले सकते हो रोशनी के रूप में, और आप इसका काम ले सकते हो मशीनरी चलाने के रूप में। कहीं न कहीं जो गैस होती है गोबर गैस वो जलाने में काम आती है, ईंधन के रूप में, ऊर्जा के रूप में काम आती है। किस में काम आती है? ऊर्जा के रूप में। तो इंपॉर्टेंट क्या है, यहाँ से हंड्रेड परसेंट एग्जाम में क्वेश्चन छपेगा। अगर गोबर गैस का आया सवाल तो हंड्रेड परसेंट आपके एग्जाम आएगा। क्या आएगा कि गोबर गैस के अंदर किन गैसों का मिश्रण होता है। तो सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है वो है मीथेन। मीथेन जो गैस होती है वो लगभग 55% यानी कि 55% गैस होती है। उसके बाद कार्बन डाइऑक्साइड और उसके बाद आ जाएगी हाइड्रोजन सल्फर जो एक परसेंट होती है, और कार्बन डाइऑक्साइड होती है वो तीस परसेंट होती है। तो कुल मिलाकर इन गैसों का जो होता है मिश्रण होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। ये डायग्राम आपको छापना है, ठीक है ना भाई, बहुत इंपॉर्टेंट है। ओके, इसके बाद एक जो वर्मी कंपोस्ट का है वो बिल्कुल अलग से चैप्टर पढ़ाएंगे, थोड़ा इंपॉर्टेंट है वर्मी कंपोस्ट। तो अभी तो ये ध्यान रखना आपको कि हमने पढ़ा है जो गोबर होती है, गोबर और मूत्र होता है, उसका उचित उत्पादन कैसे, उसका जो उचित निष्पादन कैसे करें उसके बारे में, ठीक है। ओके, धन्यवाद।